ख़गवान के सिंकृपा के फॉल सरूप है है आज हम और आप सब शनीवार की संधा काल में प्रोहणी के 220 के सपावन पनित प्रागण दिल्ली हरीटेज इस्कूल के पावन प्रागण में विद्ध्याले के प्रावन में आज हम और आप सब विद्ध्यार्थी बन करके बैठें कि शिमद्बान संदर कांड गायन करने का परमसो भाग्य प्राप्त हुआ है कि हरिटेज स्कूल के समगर परिवार को आज के उत्सों की बहुत बहुत शुब कामना और मंगल कामना करते हुए कि इस विद्ध्याले में जो भी बच्चा पढ़ने आए और कैसा बने कैसा होना चाहिए विद्ध्यावान गुने अति चातुर विद्यावान गुने अति चातुर विद्ध्यावान गुने अति चातुर विद्यावान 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 गुने और ये तीनों गुण रावन के पास भी थे रावन भी विद्यावान था रावन भी गुणी था और रावन भी अति चतुर था फिर हनमान जी में रावन में इतना फर्क क्यों हो गया फर्क इसलिए हुआ कि रावन ने अपनी विद्या का अपने गुण का अपनी चतुराई का सदव दुर्पयो किया और हनमान जी ने अपनी विद्या गुण और चतुराई का सदव सदुपयो किया राम काज करीबे को आतुर राम काज करीबे को आतुर हमारे पास भी ऐसी सभी सामग्रियां हैं हमारे और आपके जीवन में भी लेकिन जो सामग्री है हमारे पास जो शक्तियां है उन शक्ति का हम और आप विचार करें कि हम सब उसका सदुपयो करते हैं कि दुर्पयो करते हैं विद्धयाले में यही सिखाया जाना चाहिए कि इंस्ट्रौमेंट का प्रयोब कैसे करो अपनी बुद्धी का अपने गुण का अपनी सेवा का प्रयोब कैसे करना चाहिए ए राम आपके पास βानी दि है तो वानी से आप कि को गाली भी दे सकते हो करकश की लोग आपसे बात करना भी वानी तो सब के पास बराबर है लेकिन एक व्यक्ति से बात करने में आनंद आता है दूसरे व्यक्ति का बात तो कर छोड़ो वो दिख जाता है तो लोग रस्ता बदल लेते ए राम काज करी बेखो आतुर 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 राम काज करी बे हनमान जी सदाई रामकाज करने के लिए आतर रहते हैं और रावन ने कभी रामकाज नहीं किया कामकाज किया और हम से भी आज कोई बात करता है तो हम में से कोई भी व्यक्ति यह नहीं करता आज कल रामकाज कैसा चल रहा हम सब गोते हैं कामकाज ठीक चल रहा है हम लोग भी क राम काज करते हैं काम कांज ही लगे वुए घ्टिया हनमान जी की हनुमान चाली साह पर हमको ने सिखाया गया कभी काम काज मत करो राम काज कर ल्यक्ति काम आज करता है जब आपके पास सबग्र विद्धिया बुद्धि गुन चतुराई सब होता है लेकिन जब हम उसका दुर्प्योग करने लग जाते हैं दुर्प्योग कप करता है जब हमारी बुद्धी में को मती व्याकुक होती है तभी यह शुरुवाद होती है सुन्दर कांड में विभीशन जी के मुक्से रावन को सुन्जाया गया है कि सुमकि कुमति सबके उर रही नाथ पुराण निगम अस का हुई नमध और बुद्धी धुर्प्योग को सुमति पुरुद्ध कि पुरान कहते हैं जहां सुमती ताह संपती नाना जहां सुमती ताह संपती नाना जहां कुमती ताह विपती निधाना और हमारे आप में यदि कुमती आजाए बिमारी आजाए तो इसको दूर कैसी किया जाए दुनिया में एक ही डॉक्टर है महावीर विक्रम बजरंबी कुमती निवारी सुमती के संगी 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 और पास बुद्धी हो गुण हो चतुराई हो और उसका सदप्योग करने के लिए हमारे अंदर सद बुद्धी हो तभी रामकारी हो सकता है विद्यागुण चतुराई हो तो हम उसका दुरप्योग भी कर सकते हैं रावन ने सदैव अपनी विद्यागुन चतुराई का दुरपयोग किया और हनमान् जी सदैव सदपयोग किया और इसीलिए दुरपयोग करने के कारण Rावन ब्राह्मन होने के बाषूद भी राक्षस बन गया और हनमान जी बंदर होने के बाद भी देवता बन गए बस हमारे आप सब के जीवन में भी विद्या गुण और चतुराई तो है लेकिन उसका उप्योग कैसे किया जाए ऐसी सुमती सदा हमारे दिमाग में हम सब क्या करते हैं जब भजन गाते हैं भगवान से मांगते हैं तो ऐसे गाते हैं रगुपति राघव राजाराम पतित पावन सीताराम इश्वर अल्लाह तेरो नाम और सब को सनमती दे भगवान हमको छोड़ करके बस हम यह नहीं कहते हैं कि हमको सनमती दे और अगर परिवार में कोई कलहकलेश होता है तो वह हमारी दुर्मती के कारण होता है हमको मांगना चाहिए तो सबसे पहले अपने लिए मांगो कि भगवान मुझे दूसरों को तो बाद में देना पहले मुझे दो जब हम पैसे की बात करते तो हमें चाहिए लेकिन जब स Wait हमको च्षोड देना इसलिए किसी की सर्मती होती ही नहीं सब दुर्मती में हो जाते हैं इसलिए सबसे पहले मांगो हम को सलमती दे भगवान हम को सन मती दे भगवाण विद्यावान गुणी हति चातुर राम ताजे परिवे गो आतुर विद्यावान गुणी हति चातुर राम काजे करिवे गोआतुर झाल झाल